बंधुओं, होई का व्रत जब घर में लड़का होता है और जब लड़के का ब्याह होता है तब हम होई माता का उजमन करते हैं। बंधुओं, मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आपको बहुत मदद मिलेगी, क्योंकि आजकल छोटे छोटे परिवार होते हैं और बहू बेटियों को ये कैसे करना होता है उजमन, उसके बारे में पता नहीं होता है। इसलिए जब घर में लड़का होता है तब बाज़ार से चांदी की होई मिल जाती है, वो ले आते हैं। तो दो मणियाँ तो होई के होई माता का होता है और दो मणियाँ जो बच्चा होता है उसके नाम का होता है। फिर हम वो सबको धो करके नाल में पिरो के उसको एक छन्नी में रख लेते हैं। और फिर जब होई माता का हम पूजा करते हैं तो डबल पन्ना होई का बाज़ार में मिलता है, वो ले आते हैं और फिर उसको दीवार में चिपका देते हैं और उसके नीचे गेहूं रख के होई माता उसके ऊपर रख के और तेल का दिया जलाते हैं और तेल का और फिर सात दाना गेहूं का लेकर के कहानी सुन लेते हैं। और वहीं पर ही एक थाली में चौदह कुड्डी सीरा की रखते हैं और उसके ऊपर ब्लाउज पीस रखते हैं और उसमें एक लिफाफा रुपया का भी रखते हैं। फिर जब कहानी ख़त्म हो जाती है तो फिर हम लोग रोली चावल से सीरा की कुड्डी पर छींटा देते हैं और चार बार अपनी ओढ़नी के पल्लू से हाथ फेर लेते हैं और इस तरह यह उजमन पूरा होता है। फिर हम लोग उठ के तारा को अर्घ दे देते हैं और मुंह जूठ लेते हैं और सासू माँ को ये जो थाली होती है सीरा की, वो सासू माँ को दे देते हैं और एक कटोरी में बायना भी निकालते हैं, वो भी हम सासू माँ को दे देते हैं। इस तरह ये पूरा उजमन होई माता का उजमन पूरा होता है। और हाँ बंधुओं, जब लड़के का ब्याह होता है तब भी हम लोग सेम इसी तरह से ही पूजा करते हैं, यानी कि दो पन्ना होई माता का लगाएंगे और चौदह कुड्डी सीरा की एक थाली में रखेंगे, उसके ऊपर ब्लाउज पीस रखेंगे और फिर अपने ओढ़नी छींटा देकर, रोली चावल का छींटा देकर अपनी ओढ़नी के पल्लू से चार बार हाथ फेरेंगे। इस तरह ये होई माता का उजमन जाए का ब्याह का दोनों में ही होता है, यानी घर में लड़का होता है तब और लड़के का विवाह होता है तब इसी तरह हम उजमन करते हैं।